हेलो स्टूडेंट्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। Hindi English daily dose steno की क्लास आज 10 आपके रहने वाली है, जिसमें हम आपके हिंदी इंग्लिश से संबंधित जो जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो सारे ही कवर करने वाले हैं। देखो, जो भी स्टूडेंट है जिनको करंट अफेयर की पीडीएफ चाहिए, ये पीडीएफ इसका प्रिंट आउट भी आपके निकल जाएगा। आप प्ले स्टोर पर जाओगे, DENIL CLASSES की ऐप लेके अक्टूबर से लेकर अब तक का टॉप 1000 प्रश्न आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। केवल थर्टी नाइन रुपीज़ में आपको ये पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। देखो, आपके जो Hindi English daily dose classes चल रही हैं, इस क्लास के बाद में ये 10वीं क्लास है, इसके बाद में अब जो आगे की क्लास चलेंगी उनमें हिंदी इंग्लिश जीके करंट अफेयर सब कुछ ही होगा। सारी चीज़ें अब मैं आगे वाली क्लासेज में लूँगा, थोड़ा थोड़ा करके सारा हम लेंगे। टोटल 50 क्लासेज होंगी। इससे क्या होगा, लगभग लगभग आपके सारी चीज़ें ही कवर होने लग जाएगी। कुछ चीज़ें जीके के लेंगे, कुछ चीज़ें हम साइंस की भी लेंगे, कुछ इंडियन ज्योग्राफी की भी लेंगे। इस तरह से हम सब कुछ ही अब आगे वाली क्लासेज में ऐड करने वाले हैं। मतलब आगे वाली क्लासेज थोड़ी बड़ी हो सकती हैं, लेकिन उन क्लासेज से आपके ये फ़ायदा होगा कि सीधे सीधे आपको एग्जाम में प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। जैसे हिंदी इंग्लिश की अब क्लास हुई है तो हिंदी इंग्लिश में जैसे आपके विलोम शब्द ज़्यादा कवर कर लिए अपन ने, तो अब आने वाली क्लासेज में हम और दूसरी चीज़ें आपके ले लेंगे ज़्यादा। जैसे अनेकार्थक शब्द हमने ले लिए, और भी जैसे चीज़ें हैं आपके पत्र उसके प्रकार के क्वेश्चन से ले लिए, उन चीज़ों को हम और कवर करेंगे। तो आज की क्लास में हम सबसे पहले विलोम शब्दों को कवर कर लेते हैं। अब जो आगे वाली क्लासेज होंगी उसमें हिंदी इंग्लिश जीके साइंस सब कुछ ही कवर करवाया जाएगा। सबसे पहले विलोम शब्दों की बात करेंगे। उन्मूलन स्थापन, उन्मूलन का क्या होगा, स्थापन हो जाएगा। अधम का उत्तम होता है, अधम का उत्तम होता है। वृद्धि का संक्षेपण होता है। अमर का मृत्यु होता है। सुबोध का दुर्बोध होता है। स्थावर का जंगम होगा। देखो ध्यान रखना, स्थावर का जंगम होगा मतलब जंगम का, जंगम का स्थावर होगा, विलोम शब्द है, एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो आपको जंगम दिख जाए तो स्थावर कर देना है। निषिद्ध का विहित होगा, मलिन का निर्मल होगा, आग्रह का दुराग्रह होगा और प्रवृत्ति का निवृत्ति होगा। जैसे शब्द आए, अगर स्टूडेंट के हाथों हाथ उसका विलोम शब्द निकल रहा है, मतलब वो विलोम शब्दों में नहीं अटकने वाला है। तो आपकी भी इसी तरह से प्रैक्टिस होनी चाहिए कि हाथों हाथ, जैसे मैंने बोला उन्मूलन अपने आप आना चाहिए, स्थापन, अधम उत्तम, वृद्धि संक्षेपण, अमर मृत्यु, सुबोध दुर्बोध, स्थावर जंगम, निषिद्ध विहित, मलिन निर्मल, आग्रह दुराग्रह, प्रवृत्ति निवृत्ति। तो इसी हिसाब से आपको भी ये सारी चीज़ें आनी चाहिए, सारा आपको इसी तरह से करना है इनको।
कुछ देखते हैं आपके मुहावरे और लोकोक्तियाँ। आंख का कांटा होना, बुरा लगना। जैसे बोलते हैं ना, ये तो मेरे आंख का कांटा हो गया है। आंख का कांटा होना बुरा लगना किसी को, आंख का कांटा होना बुरा लगना। अपनी खिचड़ी अलग पकाना, अपनी बात सबसे अलग रखना। जैसे बोलते भी तो है ना कि इसकी खिचड़ी तो अलग ही पकती है, तो अपनी खिचड़ी अलग पकाना, अपनी बात सबसे अलग रखना। अपने पैरों कुल्हाड़ी मारना, अपना नुकसान स्वयं करना, उसे बोलते हैं अपने पैरों कुल्हाड़ी मारना। आंखों में धूल झोंकना, धोखा देना। आंखों में धूल झोंकने का मतलब क्या होगा? धोखा देना हो जाएगा। आसन डोलना, किसी अन्य के प्रभाव से विचलित हो जाना क्या कहलाता है? आसन डोलना कहलाता है। किसी अन्य के प्रभाव से विचलित हो जाना कहलाता है, आसन डोलना कहलाता है। देखो, शब्द शुद्धि जब भी आती है, एक ही चीज़ मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि आप इसको जितना लिख लिख कर करोगे उतना ज़्यादा सीखोगे। जैसे आपके आगे तदंतर इस तरह से लिखा जाएगा। ऐसे ही है हमारे पास रचयिता नहीं होता, रचयिता होता है। रचयिता ध्यान रखना, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। रविंदर, रवि प्लस इंदर से बना है, दीर्घ संधि से शब्द बना है रविंदर। जैसे लघु प्लस उत्तर से लघुतर बन गया, तो ऊ प्लस ऊ क्या बनाएंगे? बड़ा ऊ बनाएंगे। ऐसे ई प्लस ई क्या बनेगी? बड़ी ई बनेगी। तो यहाँ पे बड़ी मात्रा आती है, ध्यान रखना, दोनों में ही, दोनों में संधि पूछे, दीर्घ संधि है। तदोपरांत नहीं होता, तदुपरांत होता है। सही शब्द क्या होगा? तदुपरांत। ये बताओ आप। आकाश के तारे तोड़ना मुहावरे का सही अर्थ बताना है आपको, क्या होगा सही अर्थ? आकाश के तारे तोड़ना असंभव कार्य करना, आकाश के तारे तोड़ना असंभव कार्य करना। अगला बताना है कि जागृत का, जागृत है, जागृत, जागृत का विलोम शब्द है, तो जागृत का क्या हो जाएगा? सुप्त हो जाएगा। स्टेचुअरी शब्द का अर्थ इनमें से कौन सा है? सांविधिक बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? सांविधिक।
डिस्चार्ज पिटीशन के लिए सही पारिभाषिक शब्द बताओ, बता दो कौन सा है। डिस्चार्ज पिटीशन क्या बोलेंगे? उन्मोचन याचिका बोलते हैं डिस्चार्ज पिटीशन। इस देखो आपके एग्जाम में इस तरह से प्रश्न आएंगे, ये चार ऑप्शंस होंगे। डिस्चार्ज पिटीशन के लिए सही पारिभाषिक शब्द है, ऑप्शंस होंगे, आपको इनमें से आंसर देना होगा। आजकल एक नया ऑप्शन दे दिया पांचवा, तो उन्मोचन याचिका फर्स्ट आंसर हो जाएगा। अपरिहार्य शब्द का अंग्रेजी में पर्याय बताओ क्या होगा? अपरिहार्य, अनअवॉइडेबल, अपरिहार्य है जिसको अवॉइड नहीं किया जा सकता, अनअवॉइडेबल हो जाएगा, अनअवॉइडेबल हो जाएगा। विस्पर शब्द का हिंदी अनुवाद बताओ। विस्पर किसको बोलते हैं? विस्पर का मतलब हो जाएगा कानाफूसी, विस्पर कानाफूसी। कोयले की दलाली में मुंह काला लोकोक्ति का अर्थ है कोयले का व्यापार करना है क्या? बिल्कुल नहीं है। झूठ बोलना है क्या? नहीं है। बुरे काम में बुराई मिलना, बिल्कुल यही है, ये भी नहीं है। तो ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। कोयले की दलाली में मुंह काला लोकोक्ति का अर्थ क्या हो जाएगा? बुरे काम में बुराई मिलना। कलई खुलना मुहावरे का भावार्थ है। कलई खुल गई मतलब देखो एक बार तो आप जिसे ऑप्शंस भी देखोगे ना तो कुछ चीज़ें तो आपके ऑप्शन से भी क्लियर हो जाएंगी। जैसे कलई खुलना मुहावरे का अर्थ है, अर्थ अलग ही निकलता है। कपड़े की सिलाई खुल जाना तो इस तरह का तो अर्थ निकलेगा नहीं। बर्तन की कलई उतर जाना ये भी नहीं निकलेगा। कली का खिलकर फूल बन जाना ये भी नहीं निकलेगा। मतलब भावार्थ अगर आप समझ गए, कलई खुलना मतलब मुहावरा है, कोई अलग ही अर्थ निकलेगा। रहस्य प्रकट हो जाना, कलई खुलना रहस्य प्रकट हो जाना। कई बार क्या होता है कि जो प्रश्न होता है उसी में ही उत्तर भी छिपा हुआ होता है। पढ़ने वाला स्टूडेंट अगर अच्छे से पढ़ेगा तो उत्तर जरूर सही निकाल देगा। जस दुल्हा तस बनी बाराता लोकोक्ति का अर्थ है। देखो सभी पढ़ते हैं, एक बार ऑप्शन देखते हैं। जस दुल्हा तस बनी बाराता, सारे ऑप्शन देखना पहले से। जस दुल्हा तस बनी बाराता, हाथ फैलाना ये तो होगा नहीं, अलग ही अर्थ निकल रहा है। संगठन से ही कार्य सिद्ध होता है, ये भी कोई अर्थ ही नहीं निकल रहा है इसका तो। अब है कि जस दुल्हा तस बनी बाराता, सभी साथी एक जैसे, ये अर्थ इसका निकल रहा है। और एक ऑप्शन ऑप्शन है कि बेढंगा होना, तो ये भी नहीं निकल रहा। तो जस दुल्हा तस बनी बारात, जैसा दूल्हा वैसी बारात, बारात समझ गए, सभी साथी एक जैसे, ये अर्थ निकल रहा है ऑप्शन सेकंड। तो जब आप अच्छे से पढ़ोगे अर्थ अपने आप निकाल लोगे। बस चीज़ों को ध्यान दो, अच्छे से स्टडी में लगो, ऐसे नहीं कि दस पाँच मिनट पढ़ लिए उठ गए। एक बार थोड़ा सा टाइम दोगे आज मैं कुछ आपके वाक्य शुद्धि जो आते हैं ना आपके, उससे कुछ सेंटेंस लेकर आया हूँ। इससे आप काफ़ी चीज़ें कवर होंगी, काफ़ी चीज़ें आप सीखोगे। जैसे देखो एक वाक्य दे रखा है कि वह कहा कि मैंने ही यह चिट्ठी लिखा है। इसको पढ़ोगे तो अपने आप समझ में आएगा कि गलत है, पढ़ने में मज़ा नहीं आ रहा, क्या लिख दिया है। वह कहा कि मैंने यह यही यह चिट्ठी लिखा है, तो इसका सही बनेगा उसने कहा कि मैंने यह चिट्ठी लिखी है। अब इसको पढ़ोगे अच्छा लगेगा। उसने कहा कि मैंने यह चिट्ठी लिखी है, लास्ट में पूर्ण विराम भी लग जाएगा। दो इस विद्यालय में सौ छात्र हैं, ये गलत है। इस विद्यालय में 200 छात्र हैं, इस विद्यालय में 200 छात्र हैं, इस तरह से ये बनेगा। यह बालक कहाँ जा रहे हैं, यह बालक, अब यह बालक की बात हो गई तो बालक है तो जा रहा होगा, न कि जा रहे हैं होगा। तो यह बालक की जगह हम बोलेंगे ये बालक, ये बालक कहाँ जा रहे हैं। अब देखो यहाँ पर यह बालक लिख दिया इन्होंने, यह बालक कहाँ जा रहे हैं, प्लूरल है, तो इसको प्लूरल में बनाने के लिए <coughs> ये बालक कहाँ जा रहे हैं हो जाएगा। यह लोग कहाँ जा रहे हैं, यह लोग नहीं ये लोग होगा, ये लोग कहाँ जा रहे हैं। वे क्या करना चाहता है, वे नहीं होगा वह होगा, वह क्या करना चाहता है। आप सेंटेंस पढ़ोगे अपने आप लगेगा कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। वहाँ केवल वहाँ दो लोग थे, तो ये बनेगा वहाँ केवल दो लोग थे, केवल वहाँ दो लोग थे की जगह वहाँ केवल दो लोग थे, वहाँ केवल दो लोग थे। अब कई बोलते हैं ना, जैसे कि गया था मैं कानपुर, कुछ अच्छा खास नहीं लगा, गया था मैं दिल्ली, लेकिन ये सेंटेंस वाक्य गलत हो जाएगा। सीधा सीधा सेंटेंस बनेगा कि मैं कानपुर गया था, मैं कानपुर गया था। महादेवी छायावादी कवित्री है, बिल्कुल गलत है। महादेवी छायावादी कवयित्री हैं, रट लेना एग्जाम वालों का फेवरेट है। महादेवी छायावादी कवयित्री हैं। ऐसे पति पत्नी आई हैं, पति पत्नी आई है नहीं आए हैं, पति पत्नी आए हैं। क्या आप भोजन किए हैं, क्या आपने भोजन किया। देखो लास्ट में पूर्ण विराम भी लग रहा है, वो क्वेश्चन मार्क भी लग रहा है, प्रश्नवाचक चिन्ह भी लग रहा है। तो क्या आप भोजन किए नहीं होगा, क्या आपने भोजन किया होगा। यह वृक्ष आम का है, यह आम का वृक्ष है, यह आम का वृक्ष है, इस तरह से यह बनेगा। तो ये वाक्य शुद्धि है, जब सेंटेंस ढंग से पढ़ोगे अपने आप गलतियां निकालने लग जाओगे, बस एक बार पढ़ लो इसको अच्छे से।
अब कुछ आपके बात करते हैं इंग्लिश में वोकेब के बारे में। जितना लिख लिख के रटोगे उतनी जल्दी याद होगी। डाइवर्सिटी का मतलब होता है भिन्नता, विषमता। डिफरेंस बोल सकते हैं, वेराइटी बोल सकते हैं और रेंज बोल सकते हैं डाइवर्सिटी। एंटोनिम्स एग्रीमेंट हो जाएगा, सेमनेस हो जाएगा और सिमिलियरिटी हो जाएगा। एग्रीमेंट, सेमनेस और सिमिलियरिटी हो जाएगा। ऐसे डायनेमिक, शक्तिमान जिसको बोलते हैं, एनर्जेटिक, पावरफुल, एक्टिव कहलाता है। डायनेमिक मतलब एक्टिव होता है, एनर्जेटिक होता है, पावरफुल होता है। और एंटोनिम्स हाफ हार्टेड हो जाएगा, लेथार्जिक हो जाएगा। Half hearted, lethargic. इमिग्रेशन का मतलब होता है प्रदेश गमन, इमिग्रेशन प्रदेश गमन। डेप्चर हो जाएगा, जर्नी हो जाएगा और माइग्रेशन हो जाएगा। एंटोनिम्स इमिग्रेशन हो जाएगा, अराइवल हो जाएगा और एंट्रेंस हो जाएगा। स्पेलिंग देखना, E M I G R A T और इमिग्रेशन, ये I double M I G R A T I O होगा। इनॉर्मस का मतलब होता है बहुत बड़ा, gigantic, huge, immense, vast. Enormous का मतलब क्या होता है? वेरी बिग, बहुत बड़ा, जाइगेंटिक बोल सकते हैं, ह्यूज बोल सकते हैं, इमेंस बोल सकते हैं, वास्ट बोल सकते हैं। एंटोनिम टाइनी हो जाएगा, मिनिएचर हो जाएगा, स्मॉल हो जाएगा, टाइनी, मिनिएचर, स्मॉल हो जाएगा। एग्जैजरेट का मतलब होता है बढ़ाना, एग्जैजरेट बढ़ाना। एम्पलीफाई, मैग्नीफाई और इनलार्ज हो जाएगा। एम्पलीफाई, मैग्नीफाई, इनलार्ज। एंटोनिम्स की बात करें, compress, play down, understate, decrease होगा। अब कुछ बात करते हैं आपके डिटर्मिनर्स के बारे में। यहाँ से भी आपके टॉपिक दे रखा है, अलग से क्वेश्चंस आएंगे, तो उसमें कुछ चीज़ें हैं जो आपको मैं बता रहा हूँ। वैसे आपको मैंने ऐप पे सारा सब कुछ करवा रखा है, कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बता देता हूँ। देखो एक चीज़ ध्यान रखना, नो एनी, ये दोनों क्या है? एडजेक्टिव है, दोनों एक ही नाउन का गुण नहीं बता सकते, ध्यान रखना, इसलिए दोनों एक साथ सेंटेंस में नहीं आएंगे। अगर आपको नो और एनी एक सेंटेंस में एक साथ दिख जाते हैं, गलती है, सेंटेंस गलत है, ध्यान रखना। जैसे I have no any book, गलत है, नो और एनी का मतलब सेंस एक ही निकलेगा, ध्यान रखना, तो ये गलत हो जाएंगे। और ये बता रहे क्या है, बुक यहाँ पे नाउन है, एक ही नाउन का गुण बता रहे हैं, गलत हो जाएगा। I have no any novel, बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि नो और एनी एक साथ नहीं आएंगे। बनेगा कैसे, इसकी हम बात करें, I don't have any book, I don't have any book, I don't have any novel, इस तरह से हम बनाएंगे। I don't have any book, I don't have any novel.
ऐसे कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। एक तो आपके आता है little a little the little, एक आता है few a few the few. ये आते हैं आपके। क्या क्या आता है? Little a little the little, few a few the few, इस तरह से आते हैं। जो little a little the little है, ये ध्यान रखना, ये अनकाउंटेबल नाउन के साथ में आएगा और नेगेटिव सेंस देगा। मतलब जो काउंट नहीं किया जा सकता, अनकाउंटेबल होगा, वहाँ लिटिल आएगा, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते। जैसे मिल्क को काउंट नहीं कर सकते तो वहाँ पर आएगा। वाटर को काउंट नहीं कर सकते, वहाँ पे little a little the little. Knowledge को काउंट नहीं कर सकते तो नॉलेज को भी हम क्या बोलेंगे? Little a little the little. तो जो काउंट नहीं किया जा सकता, जैसे हम इसके ऐसे थोड़ी बोलते हैं कि उसके बाद दो नॉलेज हैं, तीन नॉलेज है, ऐसे बोलते हैं ना कि उसके बाद नॉलेज है। Few a few the few की बात करें, ये काउंटेबल के साथ आता है, नेगेटिव सेंस में आता है, ध्यान रखना। सेंटेंस करेंगे आप देख जाओ, समझ जाओगे। सबसे पहले बात करें लिटिल के बारे में। लिटिल का मतलब होता है कि मात्रा में न के बराबर, और ये वाक्य हमेशा नकारात्मक भाव देगा। लिटिल का मतलब सीधा साधा समझ लो, ना के बराबर का मतलब जिससे काम नहीं चल सकता है वो है, ना के बराबर है, बिल्कुल काम नहीं चलेगा। ए लिटिल का मतलब होता है मात्रा में थोड़ा सा, जैसे क्लास में पचास बच्चे हैं, पाँच दस पास हो गए तो ऐसे कह सकते हैं। या फिर वाटर की बात करें तो थोड़ा सा पानी है, दूध की बात करें थोड़ा सा दूध है तो वहाँ पे लगा सकते हैं। और द लिटिल जितना है वो सारा ही, जैसे इससे बोलते हैं ना हम कई बार कि जितना दूध था वो सारा का सारा ही बह गया, तो उस सेंस में यूज करते हैं। ऐसे ही फ्यू की बात करें, फ्यू बोलेगा कि संख्या में न के बराबर, नकारात्मक भाव देगा। ए फ्यू बोलेगा थोड़ा सा और पॉजिटिव सेंस देता है ये, ये बिल्कुल ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना है, पॉजिटिव सेंस देता है ए लिटिल और ए फ्यू। और द फ्यू जो भी मात्रा में वो सारा संपूर्ण। अब सेंटेंस देखोगे आप समझ जाओगे, मैंने अभी तक जो आपको रामायण महाभारत बताई है वो सेंटेंस आपके समझ में आ जाएगी, क्लियर हो जाएगी। जैसे देखो, he has little knowledge of computer, he has little knowledge. अब नॉलेज क्या है? अनकाउंटेबल है, जिसको काउंट नहीं कर सकते, इसलिए मैंने लिटिल लगाया यहाँ पे, फ्यू नहीं लगाया मैंने। और लिटिल का मतलब क्या हो गया? नेगेटिव सेंस देगा, ना के बराबर, बिल्कुल भी एकदम। ये देखो ऊपर ही ऊपर देखो आपके मात्रा में न के बराबर, और ऑलवेज क्या देगा? नकारात्मक भाव देगा। तो ध्यान रखना, ही हैज़ लिटिल नॉलेज का मतलब कोई नॉलेज ही नहीं है, ये मान लो उसको कंप्यूटर का।
There is little milk in the pot with which I can't make even a single cup of tea. अब देखो आप समझो इस चीज़ को, समझ जाओगे, ये प्रश्न आपके गलत नहीं होगा। ये मैं यहाँ से मान लो लिटिल हटा देता हूँ। अब आपके सेंटेंस इस तरह से दिया हुआ होता कि there is milk in the pot with which I can't make even a single cup of tea, मतलब इतना ही दूध है कि एक चाय भी नहीं बन सकती। तो ये बात कहाँ बैठेगी, न के बराबर वाले सेंटेंस में बैठेगी, और न के बराबर वाला में क्या आएगा, लिटिल आएगा। तो इस तरह से आप समझ जाना। We have hope of his recovery, we have little hope, मतलब न के बराबर, उम्मीद ही नहीं होना। A little knowledge is a dangerous thing, थोड़ा ज्ञान क्या होता है, खतरनाक होता है। ए लिटिल आएगा यहाँ पे, हमेशा ए लिटिल ही यहाँ पर आता है, ध्यान रखना। A little knowledge of, a little knowledge is a dangerous thing. He has a little knowledge of computer, मतलब उसको कंप्यूटर का थोड़ा सा नॉलेज है, थोड़ा सा ज्ञान है। He has lost the little money that his father had sent, मतलब जो उसके पापा ने जो भी पैसा भेजा था, जो भी था, वो सारा गया, सारा लॉस्ट कर दिया इसने। तो he has lost the little money that his father had sent, जो भी उसके पापा ने भेजा था, मान लो हज़ार रुपये भेजे थे, अब वो हज़ार भी वो लॉस्ट कर दिया, कुछ नहीं है उसके बराबर, ठन ठन गोपाल है। Use the little time you have in a proper way now. Sentence क्या बोल रहा है कि जितना भी अब टाइम बचा है उसको ढंग से यूज करना, प्रॉपर वे में यूज करना उसको। तो use the little time. As I have few books, अब बुक के साथ फ्यू क्यों आया, काउंटेबल है, कितनी बुक होंगी, एक बुक दो बुक जितनी भी हैं तो काउंटेबल होगी ये तो। As I have few books I can hardly pass this exam, मतलब ना के बराबर बुक्स हैं उसके पास, इसलिए पास नहीं कर पाएगा exam. Few people are fully happy, few people ना के बराबर लोग खुश हैं। Few women can keep secrets, ना के बराबर जो महिलाएं हैं वो क्या कर सकती हैं, सीक्रेट्स रख सक, रख सकती हैं अपना। The paper was tough, only a few students have passed. देखो सेंटेंस को समझना, अब मान लो ये तो मैंने लिख दिया ए फ्यू आएगा यहाँ पे, अगर आप समझोगे ना तो कर दोगे इसको सही। द पेपर वॉज टफ, मेरे को तो पेपर तो थोड़ा हार्ड था। ओनली स्टूडेंट्स हैव पास्ड, मतलब कम स्टूडेंट्स ने पास किया है, लेकिन पास तो किया है ना, इसलिए ए फ्यू आएगा यहाँ पे, पास तो किया है ना, इसलिए ए फ्यू आएगा, ध्यान रखना। A few people are very happy, मतलब थोड़े बहुत लोग हैं जो खुश हैं। He has donated the few books he had to the library, जितनी भी बुक्स थी वो सारी क्या कर दी, डोनेट कर दी। द फ्यू बुक्स जो भी था डोनेट कर दिया। The few clothes he had all burnt in fire, जो कपड़े थे थोड़े बहुत वो क्या हो गए, जल गए।
मतलब जो भी थे सारे ही जल गए। He asked me a few questions, उसने कुछ मुझसे सवाल पूछे। तो इस तरह से सेंटेंस बनते हैं। तो ये आपकी हिंदी इंग्लिश DAILY DOSE की क्लास 10 हो गई है। अब जो आपके आगे क्लासें होंगी वो थोड़ी लंबी क्लासेज होंगी, थोड़ी मैराथन टाइप में क्लासेज होंगी, क्योंकि मैं अब कोशिश करूँगा कि बाकी जो 40 क्लासेज आपकी हैं उनमें जितना ज़्यादा मैटर हो सके आपके कवर किया जा सके, जितना ज़्यादा हो सके मैं कवर कर सकूं। पहले भी बताया था आपको, वापस बता देता हूं। जिनको करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल चाहिए, पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। DENIL CLASSES की ऐप में जाओगे वहाँ पर मिल जाएगी आपको, थर्टी नाइन रुपीज़ में मिलेगी। प्रिंट आउट चाहो तो प्रिंट आउट निकल जाएगा उसका, तो यहाँ पे पढ़ना चाहो तो यहाँ पे पढ़ लोगे। हज़ार क्वेश्चन है उसमें और वन लाइनर वो क्वेश्चन है। अब आप वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर करना, ताकि एग्ज़ाम तक इसी तरह आपके लिए मैं लगातार मेहनत करता रहूँ, आपका श्योर सिलेक्शन हो। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। धन्यवाद।